बजदर प्याग भी जाना है और मेरे साथ मा भी जा रही है तो मा थोड़ा जल्दी निकल गई और गाड़ी है नहीं परिसान मत करो मेरे को ऐसे करके चल ले थे वल कल आज फिर देगो बहुत जिद है मा और पापुजी के अंदर क्या हाल चाल चलो नानी तब हो जाओ चालो आज नानी और मेरी जोड़ी बनाएगा राम से रोटी तक की सुबह सुबह बच्चे आते हैं और वो दहली पे फूल डालके चले जाते हैं तो यह हेलो दोस्तो नमस्कार क्या हाल चाल मैं हूँ परमोध रावत और आप सभी का स्वागत करता हूँ एक और नई वीडियो में एक नए सांदार व्लोग के साथ दोस्तो सवोके नवज रहें और चिडियाओं के चहचाने से आज की व्लोग की सुरुवात हो रही है अपने घर के पास सही चाचिलोगों की गौसाला की छट से और आज है सकरांती का दिन तो आज से चैतरमास लग गया है और चैतरमास के लगते ही अमारे पहाडों में एक खूब सुरत सा त्योहार मनाया जाता है जिसको बोलते हैं फुल देई का त्योहार पहाड के सभी लोग जानते होंगे क्योंकि ये त्योहार सिर्फ पहाडों में ही मनाया जाता है पहाड का एक लोग पर है हमारा फुल देई त्योहार यह क्यों मनाया जाता है इसके पीछे मलब माईके में घूमती है फिरती है खेलती है और फिर वापसी चले जाती है अपने माईके से सस्राल तो पहाडों में जो फुलदवी का त्योहार है वो कहीं एक महीने तक मनाया जाता है कहीं 15 दिन तक मनाया जाता है और हमारे यहां की मैं बात करूँ तो यह मनाया जाता है मातर 8 दिन के लिए और 8 दिन फिर मलब जो फुल देवी माता है वो अपने सस्राल चले जाती है तो ऐसा ही कुछ तिवहार मनाते हैं और यह वीडियो आपके पास थोड़ा लेट से पहुंश रही होगी क्योंकि कुछ दिक्कत है बीज में आगी थी मैं बता रहा हूँ तब से मैं regular वीडियो बना रहा हूँ लेकिन एक दो दिन पीछे मेरे जो व्लॉग है वो चल रहे हैं तो उसके लिए मैं आप सभी लोगों से छमा चाहता हूँ और कैसे यह तिवहार मनाते हैं क्या होता है तो यह मैं आपको कल या परसों के व्लॉग में बता दूँगा आठ दिन तक यह तिवहार चलेगा तो आने वाले दिनों में आपको बता दूँगा इस तियोहार में क्या ज़ां करते हैं ? व्यसे आज सुबह बता देता लेकिन आज कल वियत गड़वड है, तो सुबह उटनी पाया मैं तो फिर आपको दिखा नी पाया था थो थोड़ा अपने मूझने से ऐसे मैं आपको बताऊ होती है वहाँ पर फूल डालते हैं तो कुछ ऐसे यह त्योहार मनाया जाता है और जो डालते हैं जो डोली के साथ जो बच्चे होते हैं उनको फुलारी बोलते हैं और जो फुल्दई माता है फुल्दई माता को हमारे यां घोगा माता के नाम से जाना जाता है तो यह आप दे का काफ़ी जादा हो गया है मल्सक्राइब हर पूली फूल देखने को मिलते थे लेकिंग में आज कल फूल की बहुत जादा कमी हो गई है और फूलारीों को भी अलगी टेंशन हो गई है कि वह फूल कहां लेकिन अब की बार वह फूल देखने को मिली नहीं रहे हैं पता नहीं क्या हो गया है तो अब देखो आज तो अपने भाई लोग जो भी हैं अपने छोटे-छोटे भाई वहन जो भी हैं वह फूल लेके आये हैं सिर्फ बुरास के लेकिन आने वाले टाइम पर अगर वह और फूल लेके आयेंगे और फिर सुबह सुबह घोगा मातकी डोली के साथ दहलीजों पर यहां पर डालेंगे फूल तो कैसे डालते हैं क्या होता है वह मैं सुबह उठके आपको एक दिन जरूर बताने वाला हूं फूरा की गाउं में कैसे भर्मन करते हैं उनके साथ मैं भी स्क्रीन पर अपने खचर वाले भाई लोग डश्ट लेके आए हैं तो वहां से उसको यहां फैक रहे हैं और कल रात को हमने थोड़ा बहुत यहां पर लगाई थी तो उन इंटों की चिनाईमा और ज्यादा कर रही है उनको सही से रख रही है जिससे की जो डश्ट है वह ब सब्सक्राइब यहां पर हो रहा है काम लेकिन साथ साथ में आज सुबस हो खचर को इतना गुसा आया कि इसने टंकी पर लाद मारी तो यहां पहुंचते पहुंचते वह पहुंच गई थी तो चलो अब क्या करते हैं फटापट कामधाम करते हैं करें से माराज को थोड़ा खेल डिखाते हैं क्या कर ना है या निए खेल देखने के लिए आ रहके जाबर कि अब कि अ कि अ तो आपने खचर वाले भाई लोग एक और चकल लेके ही पहुच चुके हैं दस्ट्का अपने जित्तों भाई और दिंबंब क्वाई हर्य हर्य हलौ हर्य हल्य ही है कि है यह कलिकी तो कल बापु जी की तवियत खराप हुई और बापु जी बिस्तर से उठ भी नहीं पा रहे थे और आज भी तवियत गड़वड है उसके बाद भी आप देख सकते हैं यहां पर आ रखें बापु जी को अमने बोला था चौक से बहार भी मत आना जो क्यों वहां जेल में रहां जब तब यह सही नहीं है तो क्या तुम आज आगे ना फोड़ा पुषिना पुषिना हो से ठीक हो जाता है यह बढ़ा एकर पूर बदम गड़ा कर जाएगा कल भी नहीं बुटा यह मेरे दवाई चलो लगे रहो तब क्या बोल सकते हम तो आज पिर देगो बहुत जिद है मा और बापुजी के अंदर किसी की सुनेंगे यह नहीं चाहिए कुछ हो जाए पर चलो अब हम क्या बोलें ठीक है ठीक है तब कुछ नहीं बोलेंगे हम फिलाल भाई साब और मैं जा रहे हैं सामने पहाड़ी के और वहाँ पर छोटे-छोटे पत्थर हैं वो लेके आएंगे यहाँ पर रोड़ी फोड़ने के लिए और साथ-साथ में कुछ और काम में अभी वो पत्थर आ सकते हैं तो अभी वहाँ पर तो हमारा कुछ काम था नहीं तो हमने सोचा घड़ जाने से पहले के कंडे पत्थर के लिए आते हैं सामने पहाड़ी से तो फटा फटम पहाड़ी पे आए और यहां से देख सकते हैं हमने कंडे बरे और चल पड़े वापसी गाउं के लिए और यहां का रास्ता तो मैं कई वीडियो में आपको बता रहा हूं बड़ा खतरनाक है पैर फिशला तो आदमी सीधे नीचे जाने वाला है तो भाई सामने तो तरली वो चीज लेकिन अब मेरा क्या होगा तो चलो अब हम भी चलते हैं तो पत्थर लेकर हम पहुंच चुके हैं यहां पर और जो पत्थर है वह हमने सब यहां पर जाल दिये हैं और अब थोड़ा धूब कापी तेज हो गई है तो अब भी घर निकलते हैं हम तो घर जा रहे हैं लेकिन बापुजी का सायनमन नहीं कर रहे हैं बीभी लगे हुए हैं टक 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 वे काम है काम है काम है सेहत भी होनी चीह काम के लिए जब खाना बनेगा भूब को लगते तब दवागे तो अच्छी बात है तो क्या बोल सकते हैं और अब हम आए हैं दादी के पास में और दादी की यहां पर फोटो कीची जा रही है यहां से और दादी देखो बिल्कुल फोटो कीचने के लिए बिल्कुल खड़ी जैसे हो गई है नहीं दादी यह दादी को फोटो भी दिखा रहे हैं है कुस हो गई दादी फोटो दोगलिदे भीवा है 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 परिशान मत करो मेरेको और दादी खार यह माल्टा आ हा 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 मजा रहा है आप माल्टा खाने में हैंदादी हाँ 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 इबाबा तयर फोट भ्याजन दिल ली तया दिल ली हाँ यहाँ आदेवा आटें तयर पिंदा उदू भृद्धी खेल्या तो खाना भी बन चुका है और स्क्रीन पे आप देख सकते हैं खाने में भात है पालक का हरा साग है जिसको उन ध्यबलू बोलते हैं और साथ साथ में माल्टा दोस्तों जैसे भात खाया उसके वाद भागे भागे मैं जा रहा हूँ ठीक है रोड की ओर मुझे भज़र प्याग हमरी जा रही है है और मैं तोड़ा जल्दी निकल की और भाडी तो बड़ी दिक्कत हो रही है, फॉन पे फॉन आ रहे हैं नेको तो फॉन पे फॉन आ रहे है जैसे बोला था मैं अभी बात खी तो बल दो मिनटे पहुच रहे हो तो चीक है बल नहीं दा रहे हैं तो चलते हैं फॉह पर वाद, हएलो ह एलो हुलो बैस्टास कमझΑ में एंड जसा हुए है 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 लो है है हलो है लो तो राश्कल ने हमको पहचान लिया लो राश्कल और यहां पर अपनी नानी भी नानी हलो है हेलो क्या हाल चाल कि दोस्तों सामके 45 तो रहे हैं और फाइनली हम पहुंच चुके हैं रुद्रप्रयाग अपने नन्हियाल अभी आपने नानी भी देख लिए और साथ में भार पे रासकल था तो रासकल भी अपने देख लिया है रासकल ने एकदम से पहचान लिया और हालत खराप हो गई है मैंने आपको कई बार बूला है कि सामके टाइम पर हमारे यहां से कोई भी गाड़ी नहीं आती है तो टीचर लोगों की गाड़ी आती है लेकिन आज शुक्ती थोड़ा जल्दी हो गई तो इसोज़ाव से ज्यादा भागदोर हमको करनी पड़ी पर चल है है हलो अलुली ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली-ली अन्नानी अपने हातों के बनी हुई स्वादेश्टेश्टी सी चाय हमाई लेके आई है वो भी भरे बरे गिलास और यहां पर एक और नानी जी पहुंचे हुए है तो भार अंदेरा हो चुका है और स्क्रीन पर आप देख सकते हैं तो मा यहां पर लेटी हुई है सोपे में नीद आ रही है मा बहुत जादा ठक गई वाला आज गाड़ी के वजह से काफी जादा भागदण हो गई है और मामा जी पहुंच चुके हैं अपनी ड्यूटी से घर अब को तो नी आरी नीन जरा बताओ दीदी जी को जरा खाना को ना बनाओ लो प्रफान तो मा तो मदद बिल्कुल आराम करने ही माई के आती है जब यातिये अब मामा जी के सामने मा को सर्मा आरी है है हिंदी बोलने में आज मां गड़वाली बोल लिया पहली बार अब काम करने के लिए बोला तो थकान लगे मुझे नीन आरी है है अब जले भी देखी माने अम से खड़ी उड़वी ले अच्छा हो रहा है अब माने हिंदी बोल दिया फिट से क्योंकि आफर मामा जी है निया हुआ खाले अपने आपकर यहां पर अपनी नानी है किचन में और नानी और मैं दोनों आज मिलके रोटी बनाने वाले हैं तो नानी बोल ली एक गोली बनाती हूं बल मैं नहीं तो मैं सोच रहा था कि वहीं से मैं कोली बनाता हूं वहीं से रोटियां बनाता हूं तो फिर नानी वहाँ पका देगी जल्दी जल्दी चलो नानी तब हो जाओ चालो आज नानी और मेरी जोडी बनाएगा राम से रोटी और रोटियों पर मल्दा पता नहीं कितने परक तो अब अपने हाथों से बनी हुई स्वादेश कोल लोटिया मैंने आपको दिखाई थी और वह पेट में भी चले गई है और सब लोग ने भी खाना भी ना खाया तो सब लोग सोने के लिए भी चले गए है अब बस मेरी भी सोने की तयारी है और मैंने सोचा सोने से पहले आपके कुछ सवाल रहते हैं तो उनके जवाब दे रहता हूं और आज का जो पहला सवाल है वो आप लोग कई बार पूशते हैं कि जो रुद्र प्याग डिश्टिक आप लोगों का है उसका जो में मार्केट है वो आपके गाउं से लगबग कितनी दूरी पर है तो रुद्रप्याग दिश्टिक और हमारे गाउं के बीच की जद दूरी है वो लगबग है 34 किलो मेटर और साथ साथ मैं इसके साथ एक और सवाल पूछा जाता है ये भी बहुत बार पूछा जाता है कि अगस्तमुनी आपके जो लोकल मार्केट है वो आपके गाउं से कितनी दूरी पर है तो अगस्तमुनी और हमारे गाउं के बीच की जो दूरी है वो लगबग है 20 किलो मेटर जिसमें कि आप मान सकते हैं 17 से 18 किलो मेटर जो गाड़ी का रास्ता है और दो किलोमेटर लगबग हमारे गाओं का पैतर रास्ता है वैसे दो किलोमेटर पूरा नहीं है लगबग है उतना ही तो ऐसे कुछ आपके सवाल थे जो मुझे याद आ रहे थे मैंने सोचा आज मैं रुद्रप्याग आ रखा हूं तो इनके जव के लेट तक रहता हूं तो चारों साइड दिखाऊंगा कि नानी का जो घर है वो कहां पर है फिलाल बस आपको लोगों को बता दिया है कि नानी का जो घर है वो पुनाड गाओं महादे मौला में है और पंडावर लिला के दोरान में जब यहां पर आया था उस दोरान मैंने आपको सब कुछ बताया था फिलाल सब लोग सोग यह हैं तो अगर मैं ऐसे वीडियो बनाता रहोंगा तो सब की नीन ख़राब करता रहोंगा तो फिलाल अब बिस्तर के अंदर मैं भी जाता हूं और सुना तो क्या है लेकिन थोड़ा वीडियो एडिट कर लेते हैं और आप लोगों से एक वार फिर तक के लिए जहें जय उत्राखन जय भारात बाई बाई टाटा